नमस्कार दोस्तों! तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये फुटेज निकल कर सामने आई है. अब से कुछ ही घंटे पहले तेजस लडाकू विमान की, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक तेजस लडाकू विमान उड़ रहा है और कुछ ही मिनटों पहले एक पाइलट उसमें से ejector parachute की मदद से नीचे आ रहा है, वहीं लडाकू विमान भी कुछ दूर जाकर crash कर जाता है. ये तेजस लड़ाकु विमान अब से कुछ घंटे पहले क्रैश हुआ है हालांकि अच्छी बात ये है कि जो पाइलट है वह पूरी तरीके से सुरक्षित है लेकिन तेजस का क्रैश होना एक बहुत बड़ी घटना है वह इसलिए क्योंकि तेजस ने पहली उड़ान भरी थी सन 2001 में इसका पहला प्रोटोटाइप उड़ाया गया था तब से लेकर अब 2024 आ चुका है यानि कि पूरा 23 साल का वक्त बीथ चुका है इन 23 सालों में तेजस लड़ाकू विमान एक बार भी क्रैश नहीं हुआ इसका रिकॉर्ड आउटस्टेंडिंग रा है इसने दुनिया के सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमानों को इस मामले में धूल चटा दी है उदाहरण के लिए राफेल लड़ाकू विमान जिसे दुनिया का एक एलीट लड़ाकू विमान कहा जाता है वह फ्रांस की सेना में शामिल होने के बाद 6 बार क्रैश कर चुका है जी हाँ 6 राफेल लड़ाकू विमान क्रैश कर गए है पिछले कुछ सालों के अंदर बात करें F-35 जिसे अमेरिका ही नहीं पूरे वर्ल्ड का one of the most advanced और most lethal लडाकू विमान कहा जाता है वो पिछले 15 सालों में ही 12 बार क्रैश कर चुका है ही नहीं पूरे यूरोप का one of the most lethal लडाकू विमान माने जाने वाला यूरोफाइटर टाइफून जो की एक बहुत ही घातक लडाकू विमान है वो पिछले 20 सालों में 11 बार क्रैश कर चुका है वहीं चीन के J20 की बात करें जो चीन का सबसे ताकतवर लडाकू विमान है उसके तो क्रैश करने की कोई limit ही नहीं है वह तो कई बार उड़ भी नहीं पाता और ये तो मैंने दुनिया के सबसे घातक लडाकू विमानों की आपको बात बताई है अगर मैं पाकिस्तान के सबसे खतरनाक लडाकू विमान JF-17 की आपको बात बताने लग जाओ तो ये वीडियो 10 मिनट की हो जाएगी उस लडाकू विमान की हालत तो ये है कि 40 पर JF-17 उनकी सेना में है न वह उड़ ही नहीं पाते क्रैश करना तो छोड़िये क्रैश तो वो करेगा जो उड़ेगा वो उड़ ही नहीं पाते और ऐसे में हमारा तेज़स है जो पिछले 23 सालों में आज 2024 में पहली बार क्रैश हुआ है तो क्या मैं तेज़स की क्रैश को जस्टिफाई कर रहा हूँ ग्लोरिफाई कर रहा हूँ नहीं मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया हैंडल जो सेलिबरेट कर रहे हैं तेज़स के क्रैश को जो भारतियों का मजाक उड़ा रहे हैं आप उन्हें इग्नोर कीजिए तेज़स ने बड़े-बड़े लड़ाको विमानों को धूल चटाई है और अगर आपको फिर भी लगता है कि ये बहुत बड़ी बात है तो मैं आपके लिए एक शायरी पढ़ता हूँ गिरते हैं सहसवार ही मैदान जंग में वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले मतलब कि जंग में शहीद वही तो कहलाएगा न जो जंग लड़ने जाएगा जो घर बैठ कर सरेंडर कर जाएगा वो भी नबबे हज की संख्या में वो शहीद कैसे कहलाएगा और दूसरी बड़ी बात मशीनरी है जब चलेगी तो खराब भी होगी आपकी मोटरसाइकल भी खराब होती है गाड़ी भी खराब होती है रही बात तेजस की तो इस बुराई में भी हमें कोई न कोई अच्छाई मिलेगी क्या पता हमें ऐसी कोई खामी पता चले जिससे की भविश्य में सुधार कर हम अपने लड़ाकु विमान का रिकॉर्ड और बहतर बनाएं हालां कि इस मामले पर जो भी अपडेट आएगा मैं आपको जरूर दूँ थैंक यू